Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So इस वीडियो में हम लोग बातें करेंगे English and ForeignLanguage university. तो जितनी भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो ForeignLanguage के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं इस बार और इस बार एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं EFLU के लिए, तो EFLU का प्रोस्पेक्टस जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम लोग थोड़ा सा क्विकली जो है इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और उसके बाद जो है फिर हम लोग डिटेल में आपको एक्सप्लेन करेंगे कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, किस तरीके से सब्जेक्ट चूज़ करना है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि जो EFLU का जो प्रोस्पेक्टस आया है उसमें क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि EFLU भी पार्टिसिपेट करेगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट में। तो जो एनटीए के द्वारा जो नोटिस आया था रिगार्डिंग CUET, तो EFLU भी उसमें पार्टिसिपेट करेगा। दूसरा इसमें जो क्लियरली मेंशन किया गया है कि यहाँ पे जो एग्ज़ाम होगा वो सब्जेक्ट वाइज नहीं होगा और EFLU जो है एडमिशन जो लेगा वो जनरल टेस्ट के थ्रू लेगा। तो सारे कोर्सेज में EFLU का एडमिशन प्रोसेस जो होगा वो जनरल टेस्ट के थ्रू होगा। मैं तो इसमें जनरल टेस्ट और हम लोगों ने जो पहले वीडियो बनाया था तो उसमें डिक्लेयर किया था कि जनरल टेस्ट में क्या-क्या पढ़ना है, और ऐसे सेपरेटली हम लोग jnu के लिए और EFLU के ForeignLanguage के लिए इम्पोर्टेंट अपडेट्स जो भी आया है उस सब के बारे में भी बताएंगे। अ, अभी तक जो है एग्ज़ाम का या एडमिशन का या फिर फॉर्म कब निकलेगा इस चीज़ को लेकर कोई डिक्लेरेशन नहीं किया गया है। In terms of UG courses की मैं अगर बात बता दूं तो हैदराबाद में जो जो सब्जेक्ट्स है अ, वो है आपका ऑनर्स में आ जाता है Arabic, Chinese, French, German, Japanese, Korean, Persian, Russian, Spanish, Italian. तो इनफैक्ट इस बार इटालियन भी जो है ऐड हो गया है और उसके साथ साथ जो है इस बार ऐड हो गया है आपका performing arts and humanities, digital communication. एक चीज़ यहाँ पे आप लोगों को देखना जो इम्पोर्टेंट हो जाता है वो ये है कि यहाँ पे इस बार इन लोगों ने चार अलग-अलग ईयर का भी प्रोग्राम लॉन्च किया है, जहाँ पे आप देखिएगा ऑनर्स या रिसर्च। तो ऑनर्स जो थ्री ईयर जो जिनका थ्री ईयर कंप्लीट हो जाता है या जो थ्री ईयर के बाद अपना डिग्री लेना चाहते हैं तो उसको ऑनर्स की डिग्री मिलेगी। जो चार साल के बाद लेना चाहते हैं तो उनको रिसर्च की डिग्री मिलेगी। और वहीं पे शिलोंग कैंपस की बात करें तो english और journalism and mass communication. Lucknow में सिर्फ english है। इसके बारे में हम लोग सेपरेटली भी बताएंगे। तो एडमिशन क्राइटेरिया जो यहाँ पे आ, दिया गया तो इम्पॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे कि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि examination structure of CUCET ठीक है, CUET जो होगा यूजी के लिए वो फॉलो किया जाएगा। और, अ, यहाँ पे लिखा गया है कि कंसिस्ट ऑफ, अ, 4 सेक्शंस, ठीक है। तो, अ, बेसिकली ये बोला गया है कि जो 4 सेक्शन होंगे नॉट इन टर्म्स ऑफ इसमें कि, अ, आपके क्वेश्चन पेपर 4 सेक्शंस में होंगे, आपको जो सिलेक्शन करना है उस चीज़ को लेके यहाँ पे 4 सेक्शन दिया गया है। इस पे हम लोगों ने पहले भी डिटेल में बातें की थी, इन द सेंस कि यहाँ पे किसी भी, अ, सेक्शन से कोई भी सब्जेक्ट चूज़ करना कॉमन नहीं है। और बस आपको ये, और इम्पॉर्टेंट ये है कि अगर आप इसको एक्सप्लेनेशन को थोड़ा सा पढ़िएगा तो, अ, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन होगा वो english होगा। दूसरा, यहाँ पे आपको ForeignLanguage के कोई भी सब्जेक्ट्स को चूज नहीं करना है। Candidates who apply for UG program at EFLU University must not choose any language from this section. क्यों? क्योंकि वो जनरल टेस्ट के थ्रू लेंगे। प्लस यहाँ पे ये दिया गया है कि apply UG must not select any subject from this section, ठीक है, क्योंकि वो सब्जेक्ट EFLU में नहीं पढ़ाया जाता है। और यहाँ दिया गया है section 3, candidates who apply for UG programs at EFLU must choose general test. यानी सारे जो हम लोगों ने 13 डिफरेंट, अ, सब्जेक्ट्स को जो यहाँ पे मेंशन किया है उनका जो है एडमिशन जनरल टेस्ट के थ्रू ही होगा। और प्लस सेक्शन 1 से उनको english भी चूज करना है, क्योंकि EFLU का ये मानना है कि वो english के भी टेस्ट लेंगे, ठीक है। सेक्शन 1 ए english का टेस्ट के लिए कि उनकी english कैसी है, और सेक्शन 2 जनरल, सेक्शन 2 से कुछ नहीं करना है, और सेक्शन 3 जनरल टेस्ट को सेलेक्ट करना है। Uh, do not select section 1B and section 2। तो इसको हम लोग डिटेल में भी एक्सप्लेन करेंगे ये क्या चीज़ है। रिजर्वेशन क्राइटेरिया एज सच, uh, यहाँ पे ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर को, uh, रिजर्वेशन मिलती है, क्रीमी लेयर को नहीं मिलती है। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का जो रिजर्वेशन परसेंटेज है, uh, और इन टर्म्स ऑफ ये अगर आप मार्क्स को देखते हैं तो आपका जो ट्वेल्थ में मार्क्स होना चाहिए अनरिजर्व्ड और ओबीसी क्रीमी लेयर का मिनिमम 50% होना चाहिए। ये आपका कट ऑफ मार्क्स है, सॉरी नॉट ट्वेल्थ का मार्क्स, कि आपको मिनिमम इतना मार्क्स लाना ही पड़ेगा। और ई डब्ल्यू एस का होगा as per the G O I, G O I मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। बाकी, अ, कहाँ कहाँ क्या क्या एलिजिबिलिटी है हम लोग जो है सब्जेक्ट वाइज आपको स्पेसिफाई करके आपको बताएंगे कि क्या क्या, अ, इस बार जो है हर एक सब्जेक्ट का क्या क्या क्राइटेरिया है। बाकी जो है, अ, New Batch लॉन्च होगा फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स, अ, तो हम लोग आपको इसके बारे में भी इन्फॉर्म कर देंगे New Batch के बारे में। तो New Batch अगर आपको ज्वाइन करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म मिल जाएगा, उस गूगल फॉर्म को प्लीज़ आप फिल कर दीजिएगा और New Batch के बारे में हम लोग सारा अपडेट आपको देंगे। मंडे या ट्यूसडे जब से भी स्टार्ट हो जाता है ये बैच के बारे में हम लोग आपको इन्फॉर्म करेंगे, जहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स हम लोग शेयर करेंगे और, अ, कंप्लीट सिलेबस हम लोग कवर अप करेंगे। और इसके साथ साथ जो है, अ, आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, सो दैट जो भी इम्पोर्टेंट अपडेट हो वो सारा आपको मिलता रहे। और बाकी, अ, कॉन्सिक्वेंटली हर एक, अ, सब्सिक्वेंट वीडियोस में हम लोग सारा चीज़ टू द पॉइंट एक्सप्लेन करेंगे कि क्या है, कैसे है और, अ, इसमें क्या-क्या बिग अपडेट्स हुए हैं उसके बारे में भी हम लोग सेपरेटली डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कॉल या मैसेज करके या फिर कमेंट में जाके कमेंट कर सकते हैं। So thank you and all the best.